अगर आपका टैरो Occultt में इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। When I say A to Z मतलब बहुत सिंपल सिंपल बेसिक चीज़ों से लेकर जो भी मेन मेन टॉपिक हैं, each and everything connected and related to tarot is covered in this course. अपनी इस जर्नी को कैसे आप फर्दर लेकर जा सकते हैं, यानी कि कैसे आप एक प्रोफेशनल टैरो कार्ड रीडर बन सकते हैं, अपना करियर टैरो में बना सकते हैं, ये भी इस कोर्स में कवर्ड है। और अगर इसी से ही रिलेटेड कोई भी डाउट, कोई भी सवाल आपके मन में है, आप स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं, अपने डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं जुलाई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज रहेंगी आपके लिए, इस Relationship के लिए आप क्या महसूस करेंगे, फाइनली जुलाई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, यानी कि लगन से भी देख सकते हैं, नाम की राशि से भी देख सकते हैं, सन साइन, मून साइन से भी देख सकते हैं। जिस साइन से आप कनेक्टेड फील करते हैं या फिर आपको लगता है कि ये आपका साइन है, उसी साइन के हिसाब से आप टैरो रीडिंग को देख सकते हैं। तो चलिए जी देखते हैं कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। तो चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि जुलाई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द डेविल। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या जुलाई स्टार्टिंग में एक प्रेशर, एक स्ट्रेस आप महसूस कर रहे हैं। अब देखिए, इस प्रेशर, इस स्ट्रेस के लिए सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन डेविल के नीचे हॉस्टिलिटी का कार्ड कहता है कि थोड़ा सा you know किसी चीज़ को लेकर आप परेशान हो रहे हैं या फिर एक जेलस वाली एनर्जीज रह रही हैं। अब देखिए, ये जेलस वाली एनर्जीज भी सब लिब्रास के लिए डिफर करेंगी। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि आपके Partner आपको उतनी अटेंशन नहीं दे पा रहे हैं। अब देखिए, मैंने जानबूझ के बोला दे पा रहे हैं क्योंकि उनके जेन्युइन सर्कमस्टांसेस हो सकते हैं, सिचुएशन हो सकती है जहां पर वो आपको उतनी अटेंशन नहीं दे पा रहे हैं और ये चीज़ आपको परेशान कर रही है, या फिर जानबूझ के वो आपके अलावा किसी और को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। अब देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ एग्जाम्पल है, सब लिब्रास के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन हॉस्टिलिटी का कार्ड डेफिनेटली एक जेलस एनर्जीज की बात करता है, किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा मन ही मन परेशान होने की बात करता है। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी जुलाई स्टार्टिंग में आप थोड़े से पॉजेसिव, थोड़े से ऑब्सेसिव अपने Partner को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। आप थोड़े से कंट्रोलिंग, थोड़े से डोमिनेटिंग भी हो सकते हैं और अगर ऐसा आप पाएँ तो ज़रूर इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें, क्योंकि देखिए जब ऐसी एनर्जीज़ में हम होते हैं तो एक्चुअली में हम अपने Partner को अपने से और ज़्यादा दूर करते हैं। और देखिए यहाँ पे चैरियट का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है। आप चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, कहीं जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स आपकी तरफ से रिक्वायर्ड हैं आप लेते हुए दिख रहे हैं। देखिए, एक्शन इनिशिएटिव लेना बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन जब हम ओवर ऐसी एनर्जीज में होते हैं तब हम चीज़ों को ख़राब करते हैं। एंड जैसे कि मैंने अभी आपको कहा कि आप आगे बढ़ रहे हैं, अभी आगे बढ़ना सब लिब्रास के लिए डिफर करेगा। कुछ लिब्रास के लिए सिंपली हो सकता है कि आप ट्रैवल कर रहे हैं या फिर ट्रैवल करना चाह रहे हैं या ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग रह रही है। कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि आप you know Partner के साथ चीज़ों को आगे बढ़ाना चाह रहे हैं, आप इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं और उसी से ही रिलेटेड जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं आप ले रहे हैं। और कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि थोड़ा सा Partner के अलावा you know खुद की ग्रोथ और प्रोग्रेस पे फोकस कर रहे हैं, अकेले ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ जुलाई मंथ की रीडिंग है, आपकी पूरी ज़िंदगी की रीडिंग नहीं है। तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप मूव ऑन कर रहे हैं या फिर आप Relationship एंड कर रहे हैं। सिर्फ मिड जुलाई में आपको ऐसे लग सकता है कि भाई अपनी ग्रोथ, अपनी प्रोग्रेस पे फोकस करो। ये अगेन देखिए कुछ लिब्रास के लिए होगा, कुछ के लिए मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए हैं, उनमें से कुछ भी हो सकता है या कोई और भी मूवमेंट आप चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। डीपर लेवल के लिए टैबू का कार्ड कहता है कि बहुत सारी चीज़ें आप कहना चाहते हैं, करना चाहते हैं, लेकिन सोसाइटी परमिट नहीं करती या फिर Relationship में आप नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए रीज़न अगेन सबके लिए डिफर करेगा। एंड एंड जुलाई के लिए hiding and the star reverse के कार्ड्स कहते हैं कि थोड़ा सा एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड होता हुआ दिख रहा है और आप उम्मीद खोते हुए दिख रहे हैं, थोड़ा सा एक you know आप चीज़ों को लेकर गिव अप करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए, अगर हम जुलाई स्टार्टिंग से आपकी एनर्जीज देखें तो जुलाई स्टार्टिंग में आपको ऐसे लग सकता है बस जो आप चाहते हैं ना वो आपको पाना ही पाना है, नो मैटर what. और मिड जुलाई में आप बहुत ज़बरदस्त तरीके से उसके लिए एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए, ये चाहना, ये डिज़ायर सब लिब्रास के लिए डिफर करेगी। कुछ के लिए हो सकता है कि इस Relationship को आगे लेकर जाने की चाह है, कुछ के लिए हो सकता है अपनी ग्रोथ प्रोग्रेस पे फोकस करने की चाह है। तो जो भी आप चाह रहे हैं उसके लिए जुलाई स्टार्टिंग में एक ऑब्सेसिव सी एनर्जीज हैं, मिड जुलाई में कुछ रिस्ट्रिक्शंस हैं, लिमिटेशंस हैं, उनको भी आप पार करते हुए, उनकी भी परवाह ना करते हुए आप बहुत ज़बरदस्त तरीके से एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। लेकिन कहीं एंड जुलाई में आप थोड़े से मायूस होते हुए दिख रहे हैं, आप थोड़ा सा गिव अप करते हुए दिख रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि भाई कोई फ़ायदा नहीं है, एफर्ट कर रहे हैं, रिजल्ट नहीं मिल रहा है। और नीचे हाइडिंग का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है, या तो कुछ चीज़ें आप अपने Partner से हाइड कर रहे हैं, छुपा रहे हैं, या फिर आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपके Partner आपसे कोई चीज़ छुपा रहे हैं। जो भी हो, कहीं you know July and में एक ट्रांसपेरेंसी आप दोनों के बीच में नहीं रहती हुई दिख रही है। फिर से मैं कहूँगी कि आप दोनों में से कोई एक जन कोई चीज़ दूसरे जन से छुपा रहे हैं।
और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेन ऑफ मटेरियल्स रिवर्स, और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं इस Relationship के लिए, कहीं स्टेबिलिटी चाह रहे हैं, सिक्योरिटी चाह रहे हैं, लेकिन इसी से ही रिलेटेड कुछ इश्यूज मसले महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये भी थोड़ा-थोड़ा सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगा और कहीं ये कार्ड फैमिली को भी रिप्रेजेंट करता है, तो हो सकता है कि उनकी फैमिली उनकी अटेंशन चाह रही है, उनका एक बहुत प्रेजेंस चाह रही है, या you know ना चाहते हुए या चाहते हुए उनको अपनी फैमिली पे ज़्यादा अटेंशन देना पड़ रहा है, ज़्यादा फोकस करना पड़ रहा है। और कहीं उनकी फैमिली में गेट टुगेदर है या कोई भी रीज़न हो सकता है। देखिए जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं कह रही हूँ, लेकिन डेफिनेटली फैमिली की इन्वॉल्वमेंट, फैमिली की इंटरफेरेंस उनकी तरफ से उनकी लाइफ में या फिर इस Relationship के लिए रहती हुई दिख रही है। और कहीं हो सकता है कि वो थोड़ा सा सोशलाइज कर रहे हैं, थोड़ा सर्कल अपना बढ़ाना चाह रहे हैं, या फिर अपने प्रोफेशनल फ्रंट, अपने वर्क पे वो ज़्यादा फोकस करना चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए गार्जिंग एंजल का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल पे जो भी उनकी एनर्जीज हों, जो भी वो कर रहे हैं, मन ही मन उनको ऐसी फीलिंग होती है कि आप उनके गार्जिंग एंजल हैं। जैसे गार्जिंग एंजल से मिल के या फिर कनेक्ट करके एक सुकून मिलता है, एक पीस मिलती है, जो भी इश्यूज मसले होते हैं उनका हल मिलता है, उनका सोल्यूशन मिलता है। तो कहीं ऐसा सा वो आपके लिए मन ही मन महसूस कर रहे हैं। अब सरफेस लेवल के लिए देखिए हो सकता है कि फैमिली बहुत डिमांडिंग हो रही है या वर्क बहुत डिमांडिंग हो रहा है और कोई भी रीज़न है जिसकी वजह से उतना शायद जुलाई स्टार्टिंग में वो इस Relationship पे नहीं फोकस कर पा रहे हैं, या वो लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं और नहीं हो पा रहा है किसी भी रीज़न की वजह से। एंड कहीं देखिए मिड जुलाई के लिए द मैजिशियन रिवर्स का कार्ड कहता है कि थोड़े से मैनिपुलेटिव हो रहे हैं, थोड़े से डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। और हमने देखा आपके लिए हाइडिंग कार्ड में कि या तो आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner कुछ छुपा रहे हैं या फिर आप छुपा रहे हैं, और कहीं मैजिशियन रिवर्स का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज को कंफर्म करता है कि कहीं देखिए एक हार्ट टू हार्ट कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है, हार्ट टू हार्ट टॉक नहीं हो रही है। मैजिशियन कहीं माइंड से भी चीज़ों को डील करने की बात करता है, तो थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। और मिड जुलाई में उनकी भी थोड़ी कंट्रोलिंग, थोड़ी डोमिनेटिंग वाली एनर्जीज रह सकती हैं, जहाँ पे वो अपने तरीके से चीज़ों को चाह रहे हैं और लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं। कहीं उतना you know अपने हार्ट से नहीं चीज़ों को डील कर रहे हैं, यानी कि दिल से नहीं चल रहे हैं। एंड डीपर लेवल के लिए स्पॉइल का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल पे जो भी वो कर रहे हैं मन ही मन उनको लग रहा है कि शायद चीज़ें ख़राब ना हो जाएं, शायद you know कुछ गड़बड़ ना हो जाए, तो इस चीज़ का भी एहसास उनको है। एंड एंड जुलाई के लिए four of voices and social media के कार्ड्स कहते हैं कि कहीं वो you know बहुत ज़्यादा एक effort effort actually is not the right word, कहीं you know उनकी तरफ से एक्शन इनिशिएटिव्स मिसिंग रह सकते हैं, थोड़ा सा विड्रॉ कर रहे हैं, थोड़ी सी बैक सीट ले रहे हैं। अब देखिए फोर ऑफ वॉइसेस के नीचे सोशल मीडिया का कार्ड है, तो कुछ लिब्रास के Partner के लिए लिटरली हो सकता है कि सोशल मीडिया से विड्रॉ कर रहे हैं या फिर सोशल मीडिया पे एक्टिव हैं आपसे विड्रॉ कर रहे हैं। तो देखिए जो भी रीज़न हो, कहीं you know उतने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे हो सकता है लिब्रास कि उनके जेन्युइन रीजंस हैं जिसकी वजह से वो इतना नहीं इन्वॉल्व हो पा रहे हैं इस Relationship में। और अब देखते हैं लिब्रास की जुलाई मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए जुलाई स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे द वर्ल्ड रिवर्स का कार्ड है। ये कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लोगों का लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है या फिर you know out of the country से रिलेटेड कोई एक्टिविटी, कोई चीज़ हो रही है, या तो आप out of the country travel कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर आपके partner out of the country travel कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं, या फिर आप लोग you know एक दूसरे से फिजिकल लेवल पे दूर हैं, यानी कि अलग-अलग सिटीज़ में रहते हैं, अलग-अलग कंट्रीज़ में रहते हैं और उसकी वजह से इश्यूज़ मसले हो रहे हैं। और दूसरी चीज़, जो भी इश्यूज़ मसले हो रहे हैं शायद किसी लेवल पे उनको एंड करके नए सिरे से चीज़ों, चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं, कहीं एक नई बिगनिंग करना चाह रहे हैं। और सरफेस डीपर लेवल के लिए माइंड गेम्स का कार्ड कहता है कि कहीं you know mind से बहुत ज़्यादा चलते हुए दिख रहे हैं, लॉजिकली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। एंड मिड जुलाई में कहीं चीज़ें किसी लेवल पे बेहतर होती हुई दिख रही हैं। यहाँ पर पेज ऑफ इंस्पिरेशन का कार्ड कहता है आप लोग काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी रहता हुआ दिख रहा है और कहीं एक बच्चों जैसी फ़न, मज़ा, मस्ती भी आप दोनों के बीच में इस Relationship में रहती हुई दिख रही है। एस्ट्रल रोमांस का कार्ड कहता है आप दोनों को मिड जुलाई में ऐसा महसूस हो सकता है कि भाई पिछले जन्म का नाता है, कुछ तो बहुत गहरा आप लोगों का कनेक्शन है और पास्ट लाइफ से आप लोग कनेक्टेड हैं, कहीं इसी लाइफ टाइम तक ये Relationship सीमित नहीं है। लेकिन देखिए एंड जुलाई के लिए वर्क एंगेज का कार्ड कहता है कि प्रोफेशनल फ्रंट आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक के लिए काफ़ी अहम रह सकता है। हो सकता है कि काफ़ी उस पर फोकस करना पड़ रहा है, काफ़ी you know आप लोगों का वर्क आप लोगों की एक अटेंशन डिमांड कर रहा है या फिर आपको काफ़ी इन्वॉल्व होना पड़ रहा है और इसीलिए कहीं Relationship में उतनी एक्टिविटी नहीं होती हुई दिख रही है। या फिर देखिए ये भी हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को लेनी है और कहीं डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, दो चीज़ों में स्टक हैं और बहुत सारी चीज़ों को देख के अनदेखा कर रहे हैं, सुन के अनसुना कर रहे हैं। तो देखिए एंड जुलाई के लिए मैं आपको यही कहूँगी कि आप चीज़ों को अवॉइड ना करें, जो भी चीज़ आपकी अटेंशन चाहती है ज़रूर उसको अपफ्रंट होके डील करें। और थोड़ा सा बहुत ग्रेट वाली एनर्जीज एंड जुलाई में नहीं रहती हुई दिख रही हैं। एंड uh, बाकी देखिए मिड जुलाई बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, स्टार्टिंग में भी छोटे मोटे इश्यूज रह सकते हैं। तो ये था लिब्राज आप लोगों के लिए जुलाई 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।